Hello and welcome friends, आज की ये वीडियो Tally Prime को लेकर के है और Tally Prime में एक बार परचेज के अंदर TDS कैसे डिडक्ट होगा उसके बारे में बात करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले तो एक कंपनी हमारे पास होनी चाहिए, तो उससे भी पहले Tally Prime को ओपन कर लेते हैं। अब ये कंपनी पहले से बनी हुई है, अगर आपके पास कंपनी नहीं है उसमें कंपनी बनानी पड़ेगी। कैसे बनेगी कंपनी, देखिए यहाँ से एफ थ्री प्रेस करके यहाँ आएंगे, यहाँ पर ये सारे ऑप्शन आपको दिखेंगे। अब दिख रहा है इसमें पहला create company, alter company, select company, shut company. तो आपको बस क्रिएट कंपनी पे जाना है, एंटर कर देना है जाकर के। तो जैसे ही जाएंगे यहाँ से क्रिएट कंपनी पर और एंटर प्रेस करेंगे यहाँ पर आकर के, तो एक नया पेज ओपन होगा और यहीं पर आपको कंपनी बनानी है। ठीक है, देख सकते हैं ये कंपनी बनाने वाली विंडो है और यहाँ पर कंपनी का नाम, ठीक है, तो यहाँ पे न्यू लाइट इंडिया कर देते हैं, new light L I G S T India, ये कंपनी का नाम हो गया आपके। एंटर किया, एंटर किया, यहाँ पे एड्रेस आ जाएगा, तो जो भी आपका लोकल एड्रेस है वो एड्रेस यहाँ पे डाल दीजिए। ये इस तरीके से एड्रेस आ जाएगा आपका। ठीक है, तो ये लोकल एड्रेस हो गया। यहाँ पर स्टेट डालना बहुत ही ज़्यादा कंपलसरी है, तो यहाँ स्टेट जरूर डाल दीजिएगा। एंटर करके इसे एक्सेप्ट करवा लेते हैं। यहाँ पर ये सारी चीज़ें ऐसे ही रहेंगी, एंटर कर दिया, एक्सेप्ट करवा लिया। ठीक है, तो ये हमारी नई कंपनी बनकर के तैयार हो गई। लेकिन अभी इसमें TDS को इनेबल करना है, जीएसटी को नहीं करना। यहाँ पे हालांकि यस दिखा रहा है, लेकिन यहाँ पे TDS को इनेबल करना है। तो यहाँ पे TDS पे जाके आपको यस करना होगा और यहाँ पर आपको अपना टैन रजिस्ट्रेशन नंबर जो भी आपका आता हो वो डालना होगा। तमाम डिटेल्स यहाँ पे आपको फिल करनी है और यहाँ पर टैन नंबर आपको का आएगा। ठीक है, तो टैन नंबर आपके पैन कार्ड से मिलता जुलता एक नंबर होता है और उसी को आपको डालना होगा। ठीक है, और यहाँ पर आपको ब्रांच या डिवीजन का नाम डालना होता है, तो ये ब्रांच या डिवीजन का नाम डाल दिया और वो व्यक्ति जो रेस्पॉन्सिबल है इसको TDS को डिडक्ट करने के लिए उसका नाम यहाँ पर आता है। ठीक है, तो यहाँ पे मिस्टर राम लिख दिया हमने, जो भी फादर डॉटर जो भी हो यहाँ पे डालते हुए एंटर करते हुए इसको यस करवा लीजिएगा। ठीक है, बाकी सारे ऑप्शन ऐसे ही रहेंगे, कंट्रोल ए कर दीजिएगा, ये काम हो गया, यानी TDS आपने एक्टिवेट कर लिया। ठीक है, अब एक काम करते हैं, हम TDS एक्टिवेट करने के बाद हम यहाँ सीधा चलते हैं कहाँ, Purchase voucher. इन Purchase voucher में हम जाएंगे तो हमें इंटरफेस कुछ ऐसा नजर आएगा। ठीक है, अब सवाल ये उठता है कि लेजर पहले क्रिएट किया जाए या डायरेक्ट Purchase voucher में जाकर के क्रिएट किया जाए, तो दोनों तरीकों से कर सकते हैं। मैं आपको ये दिखाता हूँ, पहले यहाँ से बाहर आते हैं और यहाँ पे लेजर्स कौन कौन से बनाने हैं। पहला तो लेजर आपका बनेगा जो क्रेडिटर पार्टी का लेजर होगा। ठीक है, तो यहाँ सीधा आते हैं और यहाँ क्रेडिटर पार्टी का लेजर बनाते हैं। कैसे बनाएंगे देखिए ध्यान से, यहाँ पर क्रेडिटर पार्टी का नाम लिखेंगे। जैसे मान लीजिए क्रेडिटर पार्टी का नाम है रितेश, चौहान, ये दे दिया रितेश चौहान, ये क्रेडिटर पार्टी का नाम है हमारे। और यहाँ पर इसका ग्रुप होगा सन्ड्री क्रेडिटर, ठीक है। और ये करते समय आपको थोड़ा ध्यान भी देना होगा, यहाँ पर अगर आप ध्यान नहीं देंगे तो दिक्कत हो जाएगी। यहाँ पर TDS डिडक्टेबल रहेगा और ये यहाँ पे डिडक्टिव टाइप इनका क्या है तो ये देना होगा। तो यहाँ पे मैं बॉडी ऑफ इंडिविजुअल रखता हूँ, एंटर करता हूँ। और यहाँ पर कुछ चीजों का और आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करना है, हमें पैन आईडी जरूर देनी है, तो जो इनकी पैन आईडी है वो जरूर दे दीजिएगा, तो ये दे दिया। और यहाँ पे प्रोवाइड पैन डिटेल्स को यस रखना है, ये ध्यान देना है आपको। और यहाँ पर एंटर करते हुए इसको एक्सेप्ट करा लीजिएगा, ठीक है। फिलहाल ये वीडियो TDS के लिए ही है। तो ये हमने एक लेजर क्रिएट कर लिया। अब दूसरा लेजर बनेगा TDS का, तो यहाँ TDS करेंगे, ठीक है। और TDS करने के बाद यहाँ पर आते हैं, तो यहाँ पर हमको क्या करना है, TDS का जो है ग्रुप क्या होता है, ड्यूटीज एंड टैक्सेस होता है। तो यहाँ से ड्यूटीज एंड टैक्सेस आपको सेलेक्ट करना होगा। और यहाँ पे तीन ऑप्शन आ रहे हैं, देखिए जीएसटी है, अदर है, TDS है। तो कौन सा हम चूज करेंगे, तो हमें यहाँ पे चूज करना होगा TDS, ठीक है। तो ये TDS चूज कीजिए। और यहाँ पर एक चीज और दी गई है, list of T D S nature of payment, तो आप बना सकते हैं नेचर ऑफ पेमेंट, ठीक है। तो यहाँ पर जो भी आपका नेचर ऑफ पेमेंट होगा वो बनाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, नेचर ऑफ पेमेंट में डाल देता हूँ TDS ऑन गुड्स, ठीक है। ये लिख दिया TDS ऑन गुड्स। कोई सामान होगा जिसको खरीदेंगे तो उस पर हमारा TDS कटेगा। अब सवाल ये उठता है कि यहाँ पर सेक्शन क्या आएंगे, सेक्शन के बारे में बड़ी कंफ्यूजन रहती है, ठीक है। तो TDS ऑन गुड्स का जो सेक्शन होता है, वैसे आप इंटरनेट पे भी सर्च कर सकते हो कि TDS ऑन गुड्स का जो सेक्शन होता है आ, वो क्या किसके अंतर्गत आता है, ठीक है। तो यहाँ पर वो चीज आपको डालना है, ठीक है ना। तो एक सौ चौरानवे क्यू इसका जो है सेक्शन होता है। और यहाँ पे पेमेंट कोड जैसे मान लीजिए मैंने डाल दिया एक सौ चौंतीस, ठीक है, और रेमिटेंस कोड एक सौ तेईस है। और यहाँ पर TDS अगर पैन कार्ड है तो टेन परसेंट डिडक्ट करेंगे हम, ठीक है। तो ये हो गया इस तरीके से। और यहाँ पे थ्रेशोल्ड लिमिट दिया गया, तो ट्वेंटी थाउजेंड, फिफ्टी थाउजेंड कितना देना है यहाँ पे दे दीजिए। जैसे मान लीजिए यहाँ पर एक लाख रुपए मैं थ्रेशोल्ड लिमिट कर देता हूँ, यहाँ पे देखिए ध्यान से, ये हो गया एक लाख रुपए, ठीक है। तो ये एक लाख रुपए थ्रेशोल्ड लिमिट कर दिया, यहाँ पे एंटर करेंगे, एक्सेप्ट कराएंगे। इस तरीके से आपको ये लेजर क्रिएट कर लेने हैं। अब आ जाते हैं इससे बाहर, ठीक है। यहाँ से एस्केप बटन प्रेस करेंगे, ई एस सी वाला बटन, तो हम बाहर आ जाएंगे, ठीक है ना। अब यहीं से हम चाहे तो स्टॉक आइटम बना सकते हैं। यहाँ पर देखिए ये गेटवे ऑफ टैली, अगर आप स्टॉक आइटम बनाना चाहें तो यहीं से बना सकते हैं। लेकिन चलिए इस बार हम परचेज में जाकर के डायरेक्ट स्टॉक आइटम बना के देखेंगे। हालांकि यहाँ से बनाना है तो आप डायरेक्ट स्टॉक आइटम पे जा सकते हैं और बना सकते हैं, ठीक है। लेकिन चलिए हमको अभी एंट्री पास करनी है, तो इस वजह से हम कहाँ चलेंगे, voucher में। तो voucher आपको दिख रहा है इसमें कहीं, देखिए कहाँ voucher है, ये क्रिएट है, ये अल्टर है, ये चार्ट ऑफ account है और ये voucher है। तो voucher का we highlight है, हम क्या करेंगे, we press करेंगे या यहाँ पर क्लिक भी कर सकते हैं। तो कभी कभी क्या होता है, यहाँ पे नेम ऑफ आइटम आपको नजर नहीं आ रहा होता है, तो ऐसी स्थिति में आप करेंगे क्या, तो यहाँ पे देखिए दिया गया है चेंज मोड, तो ये चेंज मोड पे क्लिक कर सकते हैं या इसकी शॉर्टकट की है कंट्रोल एच, ये भी प्रेस कर सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ क्लिक कर देते हैं। देखिए कभी कभी स्थितियों में आप आपको ऐसे दिखाई पड़ेगा, तो यहाँ पे घबराने की जरूरत नहीं है, आप सीधा चेंज मोड पे जाइएगा और इसे आइटम इनवॉइस में चेंज कर लीजिएगा, ठीक है। तो आइटम इनवॉइस में चेंज कर लिया हमने, ठीक है। अब यहाँ पर आते हैं तो सप्लायर का दिया हुआ इनवॉइस नंबर आपको डाल देना है और वो डेट जिस डेट पर परचेजिंग हुई है, और यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर क्रेडिटर पार्टी का नाम आएगा, तो ये ध्यान दीजिएगा कि क्रेडिटर पार्टी का नाम जरूर लगा लीजिएगा यहाँ पर। और ये लगाने के बाद आपको करना क्या है, यहाँ पर मोटर व्हीकल नंबर और तमाम चीजें, तमाम डिटेल्स यहाँ पर आ जाएंगे। और फिर यहाँ पर आएगा परचेज का लेजर, तो परचेज का लेजर तो हमने बनाया ही नहीं, तो यहाँ से आपको बनाना है परचेज का लेजर, ठीक है ना। ध्यान दीजिएगा P U R C H A S E purchase, ठीक है। ये परचेज का लेजर बना और परचेज का लेजर जाएगा अंदर परचेज account, ठीक है। तो यहाँ से परचेज account सेलेक्ट कर लीजिएगा, कोई डिस्काउंट नहीं है इसमें। और तो यहाँ जीएसटी के साथ कोई छेड़छाड़ नहीं करना। यहाँ पर आते हैं, ये देख सकते हैं TDS डिडक्टेबल है, तो परचेज में TDS डिडक्टेबल है, एप्लीकेबल करेंगे यहाँ पर। और यहाँ पर देखिए TDS ऑन गुड्स जो मैंने बनाया था वही आ रहा है, यहाँ पे लगा करके और एंटर करके इसे एक्सेप्ट करा लीजिए। तो ये तो परचेज क्लियर हो गया हमारा। अब यहाँ पर एक स्टॉक आइटम बनाना है, मैंने कहा था कि हम लोग यहीं से स्टॉक आइटम बनाएंगे, तो कैसे बनाएंगे देखिए, अल्ट के साथ सी प्रेस कीजिए। क्या प्रेस करना है, अल्ट एक बटन होता है कीबोर्ड में, अल्ट के साथ सी प्रेस कीजिए, ये आ गया। अब मान लीजिए यहाँ पर हम बात कर रहे हैं बंद डब्बे पैकेट की, तो यहाँ पर मैं करता हूँ, यहाँ पर लिख देता हूँ देसी घी, ठीक है। तो ये लिखा हमने और एंटर किया, एंटर किया, और यहाँ पर प्राइमरी ही रखेंगे। और यहाँ पर आते हैं तो यहाँ पर हमको यूनिट बनाना बहुत जरूरी, तो यहाँ पे क्रिएट पे जाके एंटर करेंगे और यहाँ पर यूनिट बना लेंगे। जैसे यहाँ पर हम इसे केजी रखेंगे तो यहाँ सिंबल में केजी दे दिया। कई बार फॉर्मल नेम में लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, तो यहाँ पे किलोग्राम दे दिया हमने, ये एक्सेप्ट कर जाएगा। और फिर यहाँ पे केजीएस डालेंगे ना, केजी डालेंगे तो यहाँ पे किलोग्राम्स आ जाएगा। तो बस यहाँ लगा लीजिएगा, यहाँ थ्री कर दीजिएगा क्योंकि आधा किलो बेचना होगा या खरीदना होगा तो आप कैसे करेंगे, तो इसीलिए यहाँ थ्री कर दिया, एंटर करेंगे। और यहाँ पर स्टैंडर्ड रेट हमें सेट नहीं करना, बाकी सारी चीजें ऐसे ही रहेंगी। यहाँ पे चाहे तो एम आर पी आप चालू कर सकते हैं, लेकिन चलिए इसको अवॉइड करते हैं, आगे बढ़ते हैं। ये हो गया। तो अभी बात कर रहे हैं पाँच सौ किलो की, पाँच सौ किलो देसी घी की बात कर रहे हैं, और एक किलो की कीमत क्या है, सात सौ अस्सी रुपए, ठीक है, ये खरीद रेट है। तो यहाँ देख सकते हैं यहाँ पर एक लंबा चौड़ा अमाउंट आपको देखने को मिल जाता है। अब थोड़ा सा आपको नीचे आना है, पूरा नीचे नहीं जाना, यहाँ पर एंड ऑफ लिस्ट जहां आएगी वहीं आपको आना है और यहाँ TDS का लेजर इंसर्ट करना है। तो यहाँ देखिए यहाँ पर माइनस उनतालीस हजार रुपए TDS कट गया है टेन परसेंट के हिसाब से, आप देख सकते हैं। ये काफी इजी इजी है। और अगर आप इसमें जीएसटी भी चाहते हैं तो जीएसटी आपको चालू करना होगा, ठीक है। तो ये TDS कट गया परचेज में और एंटर करेंगे, एंटर करेंगे, यहाँ पे न्यू रेफरेंस डालेंगे और यहाँ पर भी न्यू रेफरेंस रहेगा, एंटर करिएगा और यहाँ पर TDS डिडक्टेड डिडक्टेड ये लिख करके एंटर करके इसे एक्सेप्ट करा लीजिएगा। तो कुछ इस तरीके से आप TDS की एंट्री पास कर पाएंगे। I hope कि आपको बात समझ में आ गई होगी कि TDS की एंट्री पास आखिरकार कैसे करनी है, ठीक है, वो भी Purchase में, ठीक है। यहां से थोड़ा बाहर आना है, एस्केप बटन प्रेस करके ई एस सी वाला बटन, और फिर कहां जाना है, अब हमें वापस जाना है डे बुक में। तो डे बुक में आ गए। अब ये हमारा जो बिल दिखेगा TDS वाला, TDS डिडक्ट वाला, ये कैसा दिखेगा, तो यहाँ पर देखिए अल्ट पी करिए, एंटर करिए और आई बटन प्रेस कर लीजिए। तो यहाँ पर देखिए ये TDS जो डिडक्ट हुआ है उसका बिल कुछ इस तरीके से दिख रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस तरीके से ये दिख रहा है, ठीक है। हालांकि यहाँ पे जीएसटी चालू है लेकिन हमने जीएसटी दिया नहीं है, तो यहाँ पे जीरो परसेंट दिख रहा है आपको, ठीक है ना। तो उम्मीद करता हूं कि बात समझ में आई होगी, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you for watching this video.